नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 15 September 2020 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज तीन इश्यूज हमें डिस्कस करने हैं। सबसे पहले एम्प्लॉयमेंट से संबंधित आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे, दूसरे नंबर पे अफगान पीस प्रोसेस से संबंधित आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे और तीसरे नंबर पे ease of doing business report से संबंधित आर्टिकल को हम डिस्कस करेंगे। सबसे लास्ट में एथिक्स का एक छोटा सा पोर्शन। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। देखो, कोविड नाइन्टीन की वजह से विभिन्न देशों की इकोनॉमीज पर काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा है और इंडिया की इकोनॉमी भी इससे अछूती नहीं रही है। बट देखो, जितना हमने एक्सपेक्ट किया था उससे भी ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा है कोविड नाइन्टीन का हमारे देश की इकोनॉमी पर। और करंट फाइनेंशियल ईयर के फर्स्ट क्वार्टर के आंकड़ों को अगर हम देखें, जिन सेक्टर्स पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा है इस कोविड नाइन्टीन का, मतलब जो सेक्टर्स सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए हैं, जैसे construction sector, trade, hotel and other services, manufacturing sector, mining sector, देखो यही तो सेक्टर हैं जो सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करते हैं और इन्हीं सेक्टर्स पर सबसे ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा है। तो इसका सीधा-सीधा कंसिक्वेंस क्या होगा? बहुत ज़्यादा जॉब लॉस होगा, मतलब अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी ज़्यादा होगा। इसके बाद आर्टिकल में यह बोला जाता है, हमारे देश में देखो वल्नरेबल एम्प्लॉयमेंट का शेयर काफ़ी ज़्यादा है एम्प्लॉयमेंट में। वल्नरेबल एम्प्लॉयमेंट का क्या मतलब होता है? जैसे देखो एग्जाम्पल है कंस्ट्रक्शन वर्कर का। वल्नरेबल एम्प्लॉयमेंट वो एम्प्लॉयमेंट होती है जिसमें अर्निंग काफ़ी कम होती है, मतलब वेजेस कम होते हैं, प्रोडक्टिविटी कम होती है, अनस्किल्ड जॉब होती है और वर्क की कंडीशंस भी काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होती है। वर्कर्स को बेसिक राइट से वंचित रखा जाता है, इनफॉर्मल सेक्टर की वो जॉब होती है और ट्रेड यूनियंस में भी रिप्रेजेंटेशन नहीं होता वर्कर्स का। तो ये सब चीज़ें आप देख सकते हो कंस्ट्रक्शन वर्कर की जॉब में। कंस्ट्रक्शन वर्कर के लिए वर्किंग कंडीशंस खराब होती हैं, अनस्किल्ड जॉब है, वेजेस काफ़ी कम होते हैं, प्रोडक्टिविटी कम है, इनफॉर्मल सेक्टर की जॉब है। तो इस प्रकार की कंस्ट्रक्शन वर्कर जैसी जॉब्स हैं हमारे देश में काफ़ी ज़्यादा हैं। देखो वल्नरेबल एम्प्लॉयमेंट का ज़्यादा होना ये एक रीजन है। काफ़ी बार आपने सुना होगा कि नाइन्टीज़ के बाद हमारे देश की जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो तो ज़्यादा रही है, बट बावजूद इसके पुवर्टी उतनी तेज़ी से रिमूव हमारे देश में नहीं हो पाई है, जिसका एक रीज़न ये भी है, ज़्यादा जो जॉब्स हैं वो वल्नरेबल अनएम्प्लॉयमेंट कैटेगरी में ज़्यादा हैं। मतलब काम तो मिला हुआ है वर्कर्स को, लेकिन वेजेस ज़्यादा नहीं मिलते, इनफॉर्मल सेक्टर की जॉब है, वर्किंग कंडीशंस खराब हैं, सोशल प्रोटेक्शन नहीं है, इस वजह से गरीबी उस गति से दूर नहीं हो पाई है। एक आंकड़ा भी है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का, इंडिया में 535 मिलियन लेबर फोर्स है, 2019 का ये आंकड़ा है, और 535 मिलियन में से 398.6 मिलियन की जो जॉब्स हैं वर्कर्स की वो पुअर क्वालिटी जॉब्स हैं। और वैसे देखो एक हैरानी वाली बात यह भी है, किसी भी देश की इकोनॉमी का समय के अनुसार स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन होता है। स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन मतलब लेबर और कैपिटल जो है मूव करता है। पहले लेबर और कैपिटल होता है लो वैल्यू एडेड सेक्टर में। जैसे मान लीजिए आप शुरुआत में एग्रीकल्चर सेक्टर में हमारे देश में ज़्यादा जॉब करते थे, पैसा भी ज़्यादा वहीं पर था, लेकिन धीरे धीरे मॉडर्नाइजेशन आया, टेक्नोलॉजी डेवलप हुई, तो लेबर और कैपिटल मूव करेगा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, और ज़्यादा मॉडर्नाइजेशन आएगी तो फिर लेबर और कैपिटल मूव करेगा सर्विस सेक्टर में। बट हमारे देश में ऐसा हो नहीं रहा है। हमारे देश में लेबर और कैपिटल दूसरे सेक्टर में तो एंटर कर रहा है, but higher value added activities में लेबर और कैपिटल मूव नहीं कर रहा है। जैसे मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, जोमैटो और उबर जैसी कंपनीज हैं, ये जॉब्स तो क्रिएट कर रही हैं, लेकिन ये जॉब्स जो हैं वो वैल्यू एडेड एक्टिविटीज वाली जॉब नहीं है। मतलब ऐसा नहीं कि स्किल्ड जॉब्स हैं। अब होना तो ये चाहिए था ना समय के अनुसार, जैसे IT jobs हैं वैसी जॉब्स क्रिएट होती, बट वैसी जॉब्स ज़्यादा क्रिएट नहीं हो रही हैं और ऐसा हमारे देश की इकोनॉमी के साथ हो रहा है। जनरली किसी भी देश की इकोनॉमी का स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है। खैर, इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है सरकार को पता है इस बात का कि अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है और बहुत ज़्यादा बढ़ भी चुकी है, इसीलिए सरकार के द्वारा स्कीम लॉन्च की गई गरीब कल्याण रोजगार अभियान। जून में यह स्कीम लॉन्च की गई थी और इसके लिए पचास हजार करोड़ रुपए एलोकेट किए गए हैं। बट आर्टिकल में कहा जाता है देखो ये इनफ नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट इतनी ज़्यादा आएगी कि ये पचास हजार करोड़ रुपए की जो स्कीम है वो इनफ नहीं है। वैसे भी कोविड नाइन्टीन आने के बाद बहुत से लोग शहरों से चले गए अपने अपने गांव में, रूरल एरियाज क्या उन माइग्रेंट वर्कर्स को एकोमोडेट कर पाएंगे, उन माइग्रेंट वर्कर्स को जॉब प्रोवाइड कर पाएंगे रूरल एरियाज में, ये भी एक बड़ा क्वेश्चन है। तो मेनली देखो अभी दो चैलेंजेस हैं। एक तो इकोनॉमी में लैक ऑफ डिमांड है, मतलब कोविड नाइन्टीन की वजह से लोग कम से कम खर्चा कर रहे हैं, कम मॉल्स में जा रहे हैं, कम कम बाहर निकल के वस्तुओं को खरीद रहे हैं। सिर्फ लोगों का फोकस है ज़्यादा कि अपने ज़रूरत की चीज़ों को खरीदा जाए। तो मतलब देखो डिमांड कम होगी तो प्रोडक्शन भी कम होगी, प्रोडक्शन कम होगी तो फिर जॉब्स कम होंगी। तो ये सरकार के सामने बड़ा चैलेंज है कि लैक ऑफ डिमांड की वजह से जॉब्स कम होंगी तो कैसे ये इंश्योर किया जाए ज़्यादा जॉब्स जनरेट हों। दूसरा जो ये हमने ये डिस्कस किया कि वल्नरेबल एम्प्लॉयमेंट का शेयर हमारे देश की एम्प्लॉयमेंट में ज़्यादा है, इसको कैसे कम किया जाए। मतलब फॉर्मल सेक्टर में जॉब्स ज़्यादा जनरेट हों, अच्छी वर्किंग कंडीशंस हो, सोशल प्रोटेक्शन हो वर्कर्स के पास, ये सब चीज़ें कैसे इंश्योर की जाए। एक लाइन में बोलो तो वल्नरेबल एम्प्लॉयमेंट का शेयर कैसे इंक्रीज डिक्रीज किया जाए।
अब कुछ सजेशंस देते हैं राइटर। पहला सजेशन राइटर के द्वारा यह दिया जाता है, अगर देखो आपको अर्बन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम पे फोकस करना है तो आप लोकल गवर्नमेंट्स के साथ कोऑर्डिनेट कीजिए, क्योंकि इससे बहुत सारी समस्याएं जो हैं जो सिटीज के द्वारा फेस की जाती हैं उनको दूर किया जा सकता है। वैसे देखो चौथा पॉइंट भी इसी से मिलता जुलता है, मैं आपको एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूं। सिटीज में आपको पता है सैनिटेशन की बड़ी समस्या होती है, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी बार स्लम्स में वीक होता है, पोल्यूशन की समस्या काफ़ी बड़ी होती है। अब कोई पर्सन है सिटी में, उसे जॉब चाहिए, वो कहता है मुझे जॉब चाहिए, जॉब प्रोवाइड करो। अगर देखो लोकल गवर्नमेंट, मान लीजिए म्युनिसिपैलिटी, उस पर्सन को बोलती है कि ठीक है हम आपको जॉब प्रोवाइड करेंगे, आप हमारी सहायता कीजिए हॉस्पिटल को बनाने में, क्लिनिक को बनाने में, या फिर पार्क बनाने में, पौधे उगाने में, तो दोनों काम एक साथ हो जाएंगे। जो पर्सन जॉब चाहता था उसको जॉब मिल गई। और इसके साथ साथ सिटीज जो समस्या फेस कर रही थी, जैसे पोल्यूशन की समस्या है, ज़्यादा पेड़ उगाएंगे तो पोल्यूशन की समस्या कम होगी ना, तो दोनों एक तीर से दो निशाने हो जाएंगे। जॉब भी दे दी गई जिस पर्सन को जॉब चाहिए थी, और सिटीज की जो समस्याएं थी वो भी दूर की म्युनिसिपैलिटी ने। तो इसलिए कोऑर्डिनेशन इस्टेब्लिश करना जरूरी है लोकल गवर्नमेंट्स के साथ, अगर आप अर्बन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम पे फोकस करना चाहते हो। रिसोर्सेज की वजह से कमी होती है, लेकिन अगर एक लोकल अलायंस बने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स का, ट्रेड यूनियंस का, एंटरप्रेन्योर्स का, कम्युनिटी ग्रुप्स का, तो लोकल लेवल पे रिसोर्सेज को मोबिलाइज किया जा सकता है। दूसरा सजेशन, लोकल लेवल पे देखो पॉलिसीज को आप इस प्रकार से डिजाइन करो, खास करके इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज को, कि ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट आए एम्प्लॉयमेंट इंटेंसिव सेक्टर्स में। मतलब वो सेक्टर्स जहां पे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन ज्यादा होता है, ऐसे एरियाज में ज्यादा इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करने के लिए आप पॉलिसीज बनाओ। ये दूसरा सजेशन है। जैसे देखो एग्जाम्पल दिया जाता है स्मॉल एंड माइक्रो एंटरप्राइजेस का। ये जो स्मॉल एंड माइक्रो एंटरप्राइजेस होती हैं बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती हैं, जॉब्स जनरेट करती हैं, but in small and micro enterprises में लेबर और कैपिटल के इंटरेस्ट के बीच बैलेंस इस्टेब्लिश करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। कैसे? अगर देखो वर्कर्स को ज़्यादा राइट्स दिए जाते हैं तो फिर ऐसा हो जाता है कि कुछ कुछ जो स्मॉल एंड माइक्रो एंटरप्राइजेस हैं वो प्रॉफिटेबल नहीं रहती। लेकिन ऐसा भी नहीं हो सकता कि आप बिल्कुल ही वर्कर्स का एक्सप्लोइटेशन कर लो प्रॉफिटेबल बनाने के लिए। तो दोनों के बीच में बैलेंस इस्टेब्लिश करना जरूरी होता है और इसके लिए एक्स्ट्रा सपोर्ट की आवश्यकता होती है स्मॉल एंड माइक्रो एंटरप्राइजेस को। तो आपकी पॉलिसीज इस प्रकार से हों कि आप इस मामले में स्मॉल एंड माइक्रो एंटरप्राइजेस को सपोर्ट प्रोवाइड करो। तीसरा सजेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर ज़्यादा क्रिएट किया जाए। अगर देखो सिटीज़ में ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट होगा, ज़्यादा अर्निंग्स होंगी। जैसे छोटा सा एग्जांपल लीजिए, मान लीजिए कोई पुल बनता है, ब्रिज बनता है, तो ब्रिज को बनाने में बहुत से लोग अपना सहयोग करेंगे, मतलब काम करेंगे, तो उनको जॉब मिलेगी, उनका इनकम लेवल इंक्रीज होगा। इवन बिजनेस करना भी आसान होगा अगर इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होता है, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आएगी। तो सिटीज़ में इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने पर फोकस किया जाए और इंफ्रास्ट्रक्चर इस प्रकार से इम्प्रूव किया जाए जिसका फ़ायदा वर्कर्स को भी हो। जैसे देखो लो कॉस्ट हाउसिंग है, ये एक ऐसी एक्टिविटी है जिससे जॉब्स भी जनरेट हो सकती हैं और इसके साथ साथ जो अर्बन ड्वेलर्स हैं जिनके पास घर नहीं है उनको भी इसका फ़ायदा हो सकता है अगर सरकार लो कॉस्ट हाउसिंग में इन्वेस्ट करती है। सबसे लास्ट में फोर्थ पॉइंट में कहा जाता है कि तुरंत यानी इमीडिएटली आप एक अर्बन एम्प्लॉयमेंट स्कीम लॉन्च करो जो कि ओरिएंटेड हो सिटीज़ में लार्ज स्केल मेडिकल हेल्थ और सैनिटेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करने की तरफ। तो फर्स्ट पॉइंट से मिलता जुलता है चौथा पॉइंट। लास्ट में देखो कंक्लूजन में कहा जाता है वैसे रूरल एरियाज में मनरेगा स्कीम है, लेकिन मनरेगा स्कीम इतनी कैपेबल नहीं है कि सभी लोग इवन माइग्रेंट वर्कर्स जो लौट चुके हैं अपने नेटिव प्लेसेस में उनको भी जॉब्स प्रोवाइड कर सकें। और बहुत से लोग ऐसे हैं जो मनरेगा में काम करना भी नहीं चाहते, तभी तो वो शहरों में गए थे दूसरी जॉब्स करने के लिए। अगर उनको मनरेगा में ही काम करना होता तो फिर वो शहरों में जाते ही क्यों काम करने के लिए। सरकार को ये चाहिए कि मनरेगा स्कीम को एक्सपेंड किया जाए, मतलब ज़्यादा फंड्स एलोकेट किए जाएं, इसके साथ साथ कितने दिनों का एम्प्लॉयमेंट मिलता है मनरेगा स्कीम के तहत वो दिन भी इंक्रीज किए जाएं। दो सौ दो सौ दिन किए जा सकते हैं कि मांगने पर 200 दिनों का एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा एक साल में कम से कम। इसके बाद नेक्स्ट हमारा आर्टिकल अफगान पीस प्रोसेस से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो इस साल के शुरुआत में फरवरी में यूएसए और तालिबान के बीच एक एग्रीमेंट साइन हुआ था। उस एग्रीमेंट में यह तय हुआ था कि यूएसए अपनी ट्रूप्स की संख्या को कम करेगा अफगानिस्तान में, धीरे धीरे पूरी तरह से अपने सभी सोल्जर्स को यूएसए यूएसए में लेकर चला जाएगा अफगानिस्तान से, और बदले में तालिबान अफगानिस्तान की धरती को यूएसए के इंटरेस्ट के अगेंस्ट इस्तेमाल नहीं होने देगा। तो इस एग्रीमेंट के बाद यह भी तय हुआ था कि तालिबान की अब बातचीत होगी अफगान सरकार के साथ। लेकिन देखो छह महीने हो गए उस एग्रीमेंट को साइन हुए, लेकिन छह महीनों के बाद अब जाके बातचीत स्टार्ट हुई है अफगानिस्तान की सरकार और तालिबान के बीच। क्वेश्चन उठता है कि आखिरकार इतना समय क्यों लग गया? तो इसके पीछे देखो बहुत सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं। सबसे पहला फैक्टर ये रिस्पॉन्सिबल है कि बातचीत में डिले हुआ।
यह तय हुआ था कि बातचीत स्टार्ट होने से पहले अफगानिस्तान की सरकार 5000 तालिबानी मिलिटेंट्स को रिहा करेगी और बदले में तालिबान भी 1000 अफगान सोल्जर्स को छोड़ेगा। लेकिन देखो, अफगानिस्तान की सरकार की रिलेक्टेंस थी, अफगानिस्तान की सरकार नहीं चाहती थी कि इतनी बड़ी संख्या में तालिबान के मिलिटेंट्स को छोड़ा जाए, क्योंकि डर था कि एक बार जेल से छोड़े जाने के बाद फिर से तालिबान के जो मिलिटेंट्स हैं वो इंसर्जेंसी को ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा फैक्टर जिसकी वजह से बातचीत डिले हुई, यह भी तय नहीं था कि अफगान सरकार की तरफ से नेगोशिएटर कौन होगा। मतलब अफगान सरकार की तरफ से जो टीम होगी जो नेगोशिएट करेगी तालिबान के साथ, उस टीम में कौन-कौन होगा, इस बात को लेकर डिफरेंसेस थे। एक तरफ अशरफ गनी और दूसरी तरफ अब्दुल्ला अब्दुल्ला, इन दोनों के बीच। तीसरा फैक्टर यह भी कंसर्न था, देखो तालिबान की तरफ से जो पैनल नेगोशिएट कर रहा है उसमें तो सभी मेल हैं, लेकिन अफगानिस्तान सरकार की तरफ से जो पैनल नेगोशिएट कर रहा है उसमें चार महिलाएं हैं, तो डाउट था। तालिबान की सोच तो काफी ज्यादा कंजर्वेटिव है, नैरो है, कहीं तालिबान मना ना कर दे कि हम ऐसे पैनल के साथ नेगोशिएट नहीं करेंगे जिसमें महिलाएं हैं। इसके बाद चौथा पॉइंट, जैसा हमने डिस्कस किया, देखो तालिबान ये चाहता था कि बातचीत स्टार्ट होने से पहले हमारे 5000 जो मिलिटेंट्स हैं उनको छोड़ा जाए, लेकिन अफगान सरकार के अपने कंसर्न्स थे। और देखो इवन तालिबान बिना सीज फायर एग्रीमेंट के साइन हुए ये चाहता था कि इन 5000 मिलिटेंट्स को छोड़ा जाए। उसके बाद लोया जिरगा, अफगानिस्तान में एल्डर्स की जो एक काउंसिल है उसकी मीटिंग ऑर्गेनाइज हुई और लोया जिरगा ने अप्रूवल दिया कि जो तालिबान मिलिटेंट्स हैं उनको छोड़ दिया जाए ताकि बातचीत का रास्ता साफ हो सके। ऐसा ही हुआ। लेकिन देखो ऐन मौके पर फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया, जिनके सोल्जर्स की हत्या की गई थी कुछ तालिबानी मिलिटेंट्स के द्वारा, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस नहीं चाहते थे कि ऐसे तालिबान मिलिटेंट्स को छोड़ा जाए जिन पर फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के सोल्जर्स की हत्या करने का आरोप है। तो ये कुछ फैक्टर्स हमने डिस्कस किए जिसकी वजह से इवन एग्रीमेंट के साइन होने के बाद, मतलब यूएसए और तालिबान के बीच जो एग्रीमेंट साइन हो गया था फरवरी में, लेकिन उस एग्रीमेंट के साइन होने के छह महीने के बाद भी बातचीत स्टार्ट नहीं हो सकी। लेकिन अच्छी बात यह है आखिरकार बातचीत स्टार्ट हुई। शुरुआती बातचीत में तो लॉजिस्टिक्स, स्ट्रक्चर, इन सब बातों पर डिस्कशन हुई, लेकिन देखो बातचीत के शुरुआती फेज में सबसे पहले तो फोकस इसी बात पर होना चाहिए कि सीज फायर एग्रीमेंट साइन हो, क्योंकि इवन 2020 में ही शुरुआत के आठ महीनों में अभी तक 1300 के आसपास सिविलियंस की डेथ हो चुकी है। इसलिए सबसे मेन जो फोकस होना चाहिए वो यही होना चाहिए कि जल्द से जल्द किसी प्रकार का सीज फायर एग्रीमेंट साइन हो। इसके बाद ये कहा जाता है देखो 2001 में तालिबान को सत्ता से बेदखल कर दिया गया था यूएसए और एलाइज के प्रयासों के द्वारा। जब तालिबान का शासन था तो उस समय सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा खराब थी, महिलाओं को राइट्स नहीं थे, बेसिक आज़ादी, बेसिक जो राइट्स होते हैं जनता के पास, वो राइट्स भी तालिबान के रूल में सिविलियंस के पास नहीं थे। तो विभिन्न देशों का और एक्सपर्ट्स का, सिविल सोसाइटी का कंसर्न ये है, तालिबान के साथ बातचीत में किसी भी सॉल्यूशन पर सहमति बने, कम से कम ये चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होनी चाहिए। डेमोक्रेसी, महिलाओं के लिए राइट्स, बोलने की आज़ादी, जो दूसरे बेसिक ह्यूमन राइट्स होते हैं जनता के पास, वो जरूर होने चाहिए अगर किसी सॉल्यूशन पर तालिबान के साथ सहमति बनती है। अगर देखो इंडिया के एंगल की हम बात करें, एक अच्छी चीज़ ये हुई है, तालिबान ने जो हजार अफगान सरकार के सोल्जर्स को रिहा किया है, उनमें से तीन इंडिया के भी होस्टेजेस थे। 2018 से तीन इंडियंस को होस्टेज बना के रखा था तालिबान ने, अब उनको भी छोड़ दिया गया है। ये अच्छी बात है। इसके अलावा देखो, पहले हमारा स्टैंड ये था, हम तालिबान को मिलिटेंट ग्रुप मानते थे, आज भी मानते हैं। तो हमारी नीति हमेशा से ये रही है कि टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ हम बात नहीं करते, तो हम उस किसी भी टेबल पर नहीं बैठते थे जिसमें तालिबान के रिप्रेजेंटेटिव बैठे होते थे, क्योंकि हमारी नीति तो ये है ना, हम तालिबान के साथ किसी प्रकार की कोई बातचीत नहीं करेंगे क्योंकि तालिबान एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन है। लेकिन देखो अब इंडिया का स्टैंड चेंज हो गया है। क्यों? क्योंकि देखो अब अफगान सरकार खुद ही तालिबान के साथ बात कर रही है ना। जब अफगानिस्तान की सरकार खुद ही तालिबान के साथ बात कर रही है तो इंडिया यही चाहता है कि पीस इस्टाब्लिश हो और बातचीत से कोई ना कोई सॉल्यूशन निकले। तो दोहा में अब जो इनाग्रल सेरेमनी ऑर्गेनाइज हुई बातचीत के लिए, उसमें हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी हिस्सा लिया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। ये पहली बार था कि इंडिया के किसी मिनिस्टर ने ऐसी बातचीत में हिस्सा लिया हो जिसमें तालिबान भी पार्टिसिपेट कर रहा हो। तो इंडिया का अब ये मानना है जो ये पूरी बातचीत की प्रोसेस है वो अफगान लेड, अफगान ओन्ड होनी चाहिए। ये हमेशा से इंडिया का स्टैंड है। बट वही बात जो मैंने आपको बोली कि कम से कम डेमोक्रेसी, गवर्नेंस के इंस्टीट्यूशंस, माइनॉरिटीज के राइट्स, वुमेन के राइट्स, इन सब चीज़ों पर किसी कॉम्प्रोमाइज, किसी भी प्रकार का कोई कॉम्प्रोमाइज ना हो, ऐसा सॉल्यूशन निकलना जरूरी है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया अफगान पीस प्रोसेस से संबंधित। चलते हैं आगे। Next article ease of doing business index से संबंधित है। आप जनरल स्टडी पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो वर्ल्ड बैंक के द्वारा ease of doing business index release किया जाता है, लेकिन कुछ दिनों पहले एक खबर आई थी, आपको याद होगा कि वर्ल्ड बैंक ने कुछ समय के लिए इस इंडेक्स को पब्लिश करना बंद कर दिया है। क्यों?
क्योंकि बहुत सारी खबरें आई थी कि इस इंडेक्स के कंपाइलेशन में काफ़ी धांधलेबाजी होती है, बहुत कमियाँ हैं, क्राइटेरिया भी गलत है। तो इन सब फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए वर्ल्ड बैंक ने कहा था ठीक है भैया, हम एक बार रोक लगाते हैं, देखेंगे, पूरी प्रोसेस को इंप्रूव करेंगे। तो इस आर्टिकल में कहा जाता है आज कि वर्ल्ड बैंक ने जो रोक लगाई है ये एक अपॉर्चुनिटी है कि वर्ल्ड बैंक अपने पूरे क्राइटेरिया को फिर से रिवाइज करे जिसके बेस पे विभिन्न देशों को रैंकिंग दी जाती है इस इंडेक्स में। काफ़ी सारी कमियाँ गिनवाई जाती हैं राइटर के द्वारा ease of doing business index में। सबसे पहली चीज़ देखो, ये इंडेक्स उन देशों को ज़्यादा अच्छी रैंकिंग देता है, मतलब ये एक पैरामीटर है रैंकिंग देने में कि जिस देश में इन्वायरमेंटल रेगुलेशन लूज है, मतलब इन्वायरमेंट लॉज पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है। कई बार क्या होता है, कुछ देशों में नया बिजनेस इस्टेब्लिश करने में इन्वायरमेंट क्लियरेंस मिलना बहुत ज़रूरी होता है और वो इन्वायरमेंटल क्लियरेंस आसानी से मिलती नहीं है। तो वो देश जहाँ पर ये आसानी से मिलती नहीं है, मतलब उस देश को खराब रैंकिंग दी जाएगी ease of doing business index में। तो ये इंडेक्स डिमांड करता है कि विभिन्न देशों में इन्वायरमेंटल क्लियरेंस आसानी से मिल जाए, हेल्थ क्लियरेंस आसानी से मिल जाए, इवन लेबर लॉज भी टाइट नहीं होने चाहिए। लेकिन इन सब के जवाब में राइटर ये बोलते हैं, अरे भैया, अगर विभिन्न देशों में इन्वायरमेंटल लॉज स्ट्रोंग नहीं होंगे, इन्वायरमेंटल क्लियरेंस आसानी से मिल जाएगी, तो मतलब इन्वायरमेंट का एक्सप्लोइटेशन ज़्यादा होगा उस देश में, और अगर इन्वायरमेंट का एक्सप्लोइटेशन ज़्यादा होता है तो अल्टीमेटली असर किस पर पड़ेगा? उस देश की इकोनॉमी पर। तो आप ऐसा मत कीजिए, मतलब ये डिमांड मत कीजिए विभिन्न देशों से कि इन्वायरमेंटल लॉज को आप लूज कीजिए, हेल्थ जो राइट्स हैं उनको लूज कीजिए, या फिर जो लेबर राइट्स हैं उनको कमजोर कीजिए। ये आप डिमांड करोगे तो विभिन्न देश गलत डायरेक्शन में चल पड़ेंगे। वही विभिन्न देशों के साथ हो रहा है। अभी देखो हमारे देश में ड्राफ्ट इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट जो रिलीज हुआ, उस ड्राफ्ट में इन्वायरमेंट से संबंधित नॉर्म्स को काफी ज्यादा लूज कर दिया गया है। पहले स्ट्रिक्ट थे, लेकिन अब जो नए बिजनेस इस्टेब्लिश होंगे वो इन्वायरमेंट कंसर्न्स को अवॉइड करके अपनी फैक्ट्री इस्टेब्लिश कर सकेंगे। तो ये इंडिया के इन्वायरमेंट के लिए अच्छा नहीं है। इवन देखो एग्जाम्पल दिया जाता है लेबर राइट्स का। अगर आप लेबर राइट्स को डीरेगुलेट करने की डिमांड करोगे विभिन्न देशों से, तो विभिन्न देश ease of doing business index में अच्छी रैंक प्राप्त करने के नाम पर ऐसा कर देंगे। बट देखो अल्टीमेटली नुकसान किसका होगा? अल्टीमेटली नुकसान तो वर्कर्स का होगा ना। तो आप ऐसी कोई मांग मत रखिए। उसके बाद ये भी बोला जाता है, देखो अलग-अलग देशों की कंडीशंस अलग-अलग हैं। जैसे कुछ देश ऐसे हैं जो टैक्स में रिडक्शन कर सकते हैं, बट इंडिया जैसे देश टैक्स में बहुत ज़्यादा रिडक्शन नहीं कर सकते, जो कि डिमांड किया जाता है ease of doing business index के दौरान, क्योंकि हमारी जो फिस्कल रिक्वायरमेंट्स हैं वो हमें ये अलाउ नहीं करती कि हम बहुत ज़्यादा टैक्स को कम कर दें।
इसके बाद ये बोला जाता है कि देखो एक कोरिलेशन नहीं है, जैसे रशिया की रैंकिंग इंप्रूव हुई 2012 से लेकर 2020 के बीच है, लेकिन रशिया में एफडीआई कम आ रही है, जबकि दूसरी तरफ इंडिया और चाइना, चलो इंडिया छोड़ दीजिए, चाइना का एग्जांपल लीजिए क्योंकि इंडिया की रैंक तो इसमें इंप्रूव हुई है, चाइना में एफडीआई ज़्यादा आ रही है बट रैंकिंग में स्थान लो है, जबकि होना तो ये चाहिए था ना, जिन देशों की रैंक अच्छी है वहां पे ज़्यादा एफडीआई आएगी और जिन देशों की रैंक खराब है इस इंडेक्स में वहां पे कम एफडीआई आएगी। तो कहने का मतलब ये है कोरिलेशन नहीं है इस इंडेक्स की रैंकिंग में और इन्वेस्टमेंट में। तो ये हमने कुछ कमियों की बात की इस इंडेक्स से संबंधित। अब वर्ल्ड बैंक के पास मौका है इन कमियों को सुधारे और फिर से ये जो इंडेक्स है विभिन्न देशों को रैंक देना स्टार्ट करें। तो हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। लास्ट में एथिक्स का एक छोटा सा पोर्शन हम डिस्कस कर लेते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं एथिक्स इन आईआर में रिफ्यूजीज का इश्यू। देखो, United Nations High Commission for Refugees की डेफिनेशन के हिसाब से रिफ्यूजी वो है जो एक देश से दूसरे देश में जाता है। फॉर एग्जांपल ए देश से बी देश में जाता है, क्योंकि ए देश में उसकी जान को खतरा है, उसकी फ्रीडम, लिबर्टी, इन सब चीज़ों को खतरा है, तभी अगर कोई पर्सन भाग जाता है ए देश से और पहुंचता है बी देश में, तो वो बी देश के लिए वो पर्सन होगा रिफ्यूजी। 1951 की रिफ्यूजी कन्वेंशन के हिसाब से इस प्रकार से जब कोई पर्सन ए देश से बी देश में जाता है क्योंकि ए देश में उसकी जान को खतरा है या फिर लिबर्टी फ्रीडम को खतरा है, तो बी देश उस पर्सन को वापस नहीं लौटाएगा। समझ गए? यानी कोई पर्सन है मिस्टर एक्स, मिस्टर एक्स की जान को खतरा है ए देश में, वो भाग गया बी देश में, तो 1951 की कन्वेंशन कहती है ऐसी सिचुएशन में कोई रिफ्यूजी बी देश के पास या फिर किसी भी देश के पास आता है तो वो देश वापस उस रिफ्यूजी को मजबूर नहीं करेगा कि आप वापस उसी देश में जाइए जहां पे आपकी जान को खतरा है। 1951 की रिफ्यूजी कन्वेंशन ये भी कहती है अगर देखो वो देश जहां पे कोई रिफ्यूजी आता है, अगर उस देश ने 1951 की रिफ्यूजी कन्वेंशन को साइन किया है तब तो वो देश बिल्कुल ही वापस रिफ्यूजी को नहीं भेजेगा उस देश में, उस देश में जहां से वो भागकर आया है अपनी जान खतरे में होने की वजह से। लेकिन वो देश जिनका एक ट्रेडिशन रहा है रिफ्यूजीज की हेल्प करने का, फॉर एग्जाम्पल देखो इंडिया जैसे देश, इंडिया जैसे देशों ने हमेशा से हेल्प की है रिफ्यूजीज की। 1971 में बांग्लादेश से बहुत से रिफ्यूजीज हमारे देश में आए और श्रीलंका से भी बहुत से रिफ्यूजीज भागकर हमारे देश में आए, अफगानिस्तान से, कई सारे देशों के रिफ्यूजीज ने हमारे देश में आकर जान बचाई और इंडिया ने उनको शरण भी दी। हालांकि इंडिया ने उन्नीस सौ इक्यावन की रिफ्यूजी कन्वेंशन को साइन नहीं किया है, लेकिन फिर भी इंडिया के ऊपर एक मोरल ऑब्लिगेशन है, चूंकि इंडिया ने हमेशा से रिफ्यूजीज के ऊपर मदद, रिफ्यूजीज की मदद की है, तो जब कोई इंडिया के पास रिफ्यूजी आता है तो इंडिया को उस रिफ्यूजी को वापस नहीं भेजना चाहिए उस देश में जहां से वो रिफ्यूजी भाग कर आया है अपनी जान बचा के। उन्नीस सौ इक्यावन की ये जो रिफ्यूजी कन्वेंशन है वो देखो ह्यूमन राइट्स पे आधारित है, रिफ्यूजीज की डिग्निटी, रिस्पेक्ट, फ्रीडम, इन सब पे आधारित है। और United Nations High Commission for Refugees के अनुसार रिफ्यूजीज जो हैं अगर एक देश से दूसरे देश में जाते हैं, फॉर एग्जांपल ए से कोई पर्सन भागा है बी देश में, पॉलिटिकल प्रोसिक्यूशन हो रहा था ए देश में, तो वो बी देश के लिए हुआ रिफ्यूजी। बी देश की जिम्मेदारी बनती है कि उस रिफ्यूजी को खाना, एजुकेशन, हेल्थ, लाइवलीहुड, ये सब चीज़ें प्रोवाइड की जाए। और बी देश में रिफ्यूजीज को कार्ड भी इश्यू किए जाएंगे यूएनएचसीआर के द्वारा, यानी United Nations High Commission for Refugees के द्वारा। ये बेसिक चीज़ें हैं जो हमने कन्वेंशन से संबंधित डिस्कस की। और वैसे कई बार देखो पॉलिटिकल प्रोसिक्यूशन ना हो रहा हो तो बहुत से लोग जब एक देश से दूसरे देश में जाते हैं तो उन्हें माइग्रेंट्स कहा जाता है, इकोनॉमिक माइग्रेंट्स या फिर सिंपल माइग्रेंट्स। जैसे बांग्लादेश से बहुत से लोग भागकर इंडिया में आते हैं, उनको लगता है इंडिया में अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जॉब अच्छे से मिल जाएगी, जीवन यापन वो इंडिया में अच्छे कर सकेंगे, तो उन्हें माइग्रेंट्स कहा जाएगा, उन्हें रिफ्यूजी नहीं कहा जाएगा। रिफ्यूजी तब कहा जाएगा जब बांग्लादेश में उनका प्रोसिक्यूशन हो रहा हो और वो भागकर इंडिया में आ जाएं। देखो डेवलपमेंट के फ्रूट्स पाने के लिए यानी अच्छी इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ के लिए लोग एक दूसरे से दूसरे देश में हमेशा से जाते रहे हैं, लेकिन वायलेंस के कारण आजकल जो रिफ्यूजी क्राइसिस है वो कुछ ज़्यादा ही हो गया है। जैसे सीरिया में बहुत ज़्यादा वायलेंस देखने को मिला, मिडिल ईस्ट के कंट्रीज़ में काफ़ी बार वायलेंस देखने को मिलता है, तो उन देशों को लोग छोड़ के चले जाते हैं दूसरे देशों में, क्योंकि उनको लगता है हम उसी देश में रहेंगे तो हमको मार डाला जाएगा हमारे धर्म के कारण या फिर आइडियोलॉजी के कारण, इसलिए वो दूसरे देश में चले जाते हैं। तो दूसरे देश में जब वो जाते हैं तो दूसरे देश के लिए हो जाते हैं रिफ्यूजीज़। इंडिया का ट्रैक रिकॉर्ड रिफ्यूजीज़ के मामले में पास्ट में काफ़ी अच्छा रहा है, जैसा हमने पहले भी डिस्कस किया। उन्नीस सौ इकहत्तर के बांग्लादेश वार में हमने रिफ्यूजीज़ को शरण दी थी, श्रीलंका से आए और पाकिस्तान में हिंदुओं का जो प्रोसिक्यूशन हुआ भागकर इंडिया में आए, हमने शरण दी। इवन कश्मीर में जब कश्मीरी पंडितों का शोषण हुआ उनके लिए भी अलग से कैंप्स इस्टेब्लिश किए गए थे। तो कहने का एसेंस ये है इंडिया का ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन हाल फिलहाल में देखो रिफ्यूजी क्राइसिस बहुत ज़्यादा बढ़ गए, जैसा हमने डिस्कस किया मिडल ईस्ट में या फिर म्यांमार में रोहिंग्यास का इशू मान लीजिए, रोहिंग्यास क्राइसिस बहुत ज़्यादा बढ़ गए। तो काइंड ऑफ विभिन्न इश्यूज भी सामने आए जैसे जैसे रिफ्यूजी क्राइसिस बढ़े। सबसे पहले देखो, जिस हद तक कंपैशन दिखानी चाहिए थी रिफ्यूजीज के लिए विभिन्न कंट्रीज को, उस स्तर पर कंपैशन नहीं दिखाई गई। बहुत से रिफ्यूजीज जब मिडिल ईस्ट से गए यूरोपियन कंट्रीज में, तो हुआ क्या, कई सारे यूरोपियन कंट्रीज ने अपने दरवाजे बंद कर लिए, कई सारे यूरोपियन कंट्रीज ने फेंसिंग लगा दी। तो बहुत सारे रिफ्यूजीज तो ऐसे थे जो समुद्र में फंस गए, नदी में फंस गए, बोट पर रह गए, कई मर गए। तो जिस एक्सटेंट तक कंपैशन दिखानी चाहिए थी उस एक्सटेंट तक कंपैशन नहीं दिखाई गई विभिन्न कंट्रीज के द्वारा। सब देशों ने सोचा हमारी पीस इंपॉर्टेंट है और बाकी देशों के लिए पीस जो है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि देखो यहाँ पे एक डिलेमा आ जाता है। जैसे जर्मनी में एक बहुत बड़ा इशू ये बन गया था, कुछ जो रिफ्यूजीज बन के आए थे जर्मनी में उन पर आरोप लगे टेररिज्म को प्रमोट करने के। तो वहां पे जो राइट विंग पार्टीज थी उन्होंने पूरी तरह से कह दिया था कि रिफ्यूजीज को जर्मनी में नहीं आने दिया जाएगा, क्योंकि अगर ये जर्मनी में आएंगे तो ये टेररिज्म प्रमोट करेंगे। तो वहां पे लेकिन जो चांसलर थी एंजेला मर्कल, उन्होंने काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टैंड लिया था। तो इस प्रकार का जो डिलेमा है ना वो हर जगह देखने को मिलता है, इंडिया में भी देखने को मिलता है। जैसे रोहिंग्याज कश्मीर में सेटल डाउन हो गए हैं तो बहुत से लोग आवाज़ उठाते हैं कि रोहिंग्याज में से कुछ लोग टेररिज्म को प्रमोट करेंगे। तो रिफ्यूजीज़ को शरण दी जाए या ना दी जाए, हमेशा ये डिलेमा रहता है। कुछ लोग कहते हैं सिक्योरिटी इश्यूज हो सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ मानवता का एंगल होता है कि उन्हें एज ए ह्यूमन बीइंग उन, उनको शरण देना जरूरी है। अगर उनको शरण नहीं दी जाएगी तो वो वापस वहीं जाएंगे जहां से वो आए हैं और वहां पे उनका फिर से पॉलिटिकल प्रोसिक्यूशन होगा। तो ये ह्यूमन डिग्निटी के अगेंस्ट है। यूरोपियन कंट्रीज देखो बड़ी बड़ी बातें करते हैं लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रीडम, इन सब चीज़ों के बारे में, लेकिन रिफ्यूजीज़ को शरण देने की बारी आई तो उन्होंने कई देशों ने अपने दरवाजे बंद कर लिए। इवन रोहिंग्याज के इशू पे तो इंडिया का जो स्टैंड है वो पहले इंडिया का जो ट्रैक रिकॉर्ड है उसके हिसाब से नहीं है। रोहिंग्या से मुंह फेर लिया इंडिया ने। देखो जब इस प्रकार से दूसरे देश रिफ्यूजीज से मुंह फेरते हैं तो ये एक प्रकार से ह्यूमन वैल्यूज के अगेंस्ट है और रिफ्यूजीज को इग्नोर करना इमीडिएट नेशनल इंटरेस्ट तो सोल्व हो जाते हैं, ऐसा कहा जाता है कुछ एक्सपर्ट्स के द्वारा। जैसे रोहिंग्याज को हमने इंडिया में नहीं आने दिया तो इमीडिएट नेशनल इंटरेस्ट इससे सर्व हो गए, लेकिन लॉन्ग टर्म में पूरे रीजन की पीस और जो हार्मनी है वो प्रभावित होती है। ये बात सही भी है कुछ हद तक, समझ गए। यानी अगर रिफ्यूजी क्राइसिस को इग्नोर किया जाता है तो हो सकता है कि शॉर्ट टर्म में आपके इंटरेस्ट सर्व हो जाएं, लेकिन लॉन्ग टर्म में पूरे रीजन की पीस और हार्मनी खराब होती है अगर रिफ्यूजी रिफ्यूजी क्राइसिस को ठीक से एड्रेस ना किया जाए। तो इस प्रकार से हमने एथिक्स इन आईआर में इशू डिस्कस किया रिफ्यूजी क्राइसिस। तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.